अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, कैसे हो आप लोग? उम्मीद है कि आप लोग बिल्कुल ठीक ठाक हो गए। तो आज की इस वीडियो में चला हम लोग बात करेंगे अबाउट के वो स्टूडेंट्स जिन्होंने जो है वो FSC के मार्क्स पुट ही नहीं किए थे और वो स्टूडेंट जिन्होंने FSC के मार्क्स पुट किए थे लेकिन उसके बावजूद उनका फाइनल merit list में FSC के मार्क्स ऐड नहीं किए गए, तो उन स्टूडेंट्स को क्या करना चाहिए। तो इस वीडियो में हम लोग ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो काइंडली आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ये आप लोगों की तरफ से इनाम होता है, हमारे लिए मोटिवेशन होती है। सेकंड थिंग is that कि आप लोग कोशिश करो कि वीडियो को बिल्कुल लास्ट तक देखा करो, ठीक है। तो यार वो स्टूडेंट्स जिन्होंने FSC के मार्क्स एंटर ही नहीं किए थे, क्योंकि कल से मुझे लोग कांटेक्ट कर रहे हैं स्टूडेंट्स कि हमें ये मसला था, रिज़ल्ट नहीं आया था, या हम लोग फ्लड अफेक्टेड एरिया से थे, या कोई भी मसला था जिस वजह से उनको FSC का रिज़ल्ट नहीं मिल रहा था, उन्होंने FSC का रिज़ल्ट इंटर नहीं किया था। और बाद में जब प्रोविजनल merit list जो है वो डिस्प्ले हुई, उसमें जब kmu ने कहा था कहा कि आप लोग जो है वो मार्क्स ऐड कर सकते हो, और उन स्टूडेंट्स ने मार्क्स ऐड किए, लेकिन उसके बावजूद उनका फाइनल merit list में जो है वो मार्क्स ऐड नहीं हुए, तो वो स्टूडेंट्स क्या करें? देखिए, इसके लिए हमने भी kmu से कांटेक्ट किया, कुछ स्टूडेंट्स थे वो भी जो है वो kmu उन्होंने खुद पर्सनली विज़िट किया, तो उनको जो kmu ने जो है वो आंसर दिया, तो हम लोग इस वीडियो में आप लोगों के साथ डिस्कस करेंगे। वीडियो बिल्कुल लास्ट तक देखें। तो यार <clears throat> उसके लिए kmu ने ये कहा है कि आप लोग इस तरह करो, अपना एग्रीगेट कैलकुलेट कर लो, FSC का रिजल्ट आप लोगों का आ चुका है या जो भी है, आप लोग उसके अकॉर्डिंगली अपना एग्रीगेट कैलकुलेट करोगे। एग्रीगेट कैलकुलेट करने के बाद आप लोगों ने क्या करना है कि फाइनल merit list ओपन करनी है, प्रोविजनल merit list ओपन नहीं करनी, फाइनल merit list ओपन करनी है, ठीक है। फाइनल merit list ओपन करनी है, वहाँ पर अपना एग्रीगेट जो है वो सर्च करना है, लाइक आपके एग्रीगेट वाला जो बंदा है या जो भी, उसका कितना मेरिट नंबर है, तो वही मेरिट नंबर आपका होगा, और आपने उसी मेरिट नंबर के अकॉर्डिंगली जो इंटरव्यूज शेड्यूल हुए हैं उसी रिस्पेक्टिव डेट पर आप लोगों ने इंटरव्यू के लिए जाना है विद योर रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स, ठीक है। जो भी आप लोगों के FSC मैट्रिक के जो डॉक्यूमेंट्स हैं, DMCs हैं, वो साथ लेकर जानी है, ठीक है। तो वहाँ पे वो आप लोगों को क्या करेंगे कि एक मौका देंगे, ठीक है। ये आप लोगों के पास बिल्कुल लास्ट चांस है और एक गोल्डन चांस है, स्पेशली उन स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने अपने FSC के मार्क्स एंटर नहीं किए थे, ठीक है, या किए भी थे तो उनके लिस्ट में मार्क्स अपीयर नहीं हुए। तो आप लोगों ने क्या करना है कि इस तरह से कर लेना है, तो वो आप लोगों को मौका देंगे। अगर कोई स्टूडेंट जो है वो इस मरतबा भी अगर रह जाता है, ठीक है, किसी भी वजह से, तो फिर उसको जो है वो बाद में मौका नहीं मिला दिया जाएगा। बेशक उसका एग्रीगेट अच्छा खासा बन रहा हो, लेकिन उस वक्त अगर सीट ना हुई तो आपको एडमिशन नहीं मिलेगा। लिहाजा आप लोग क्या करो कि अपना एग्रीगेट कैलकुलेट करो। फॉर एग्जांपल एक स्टूडेंट है वो अपना एग्रीगेट कैलकुलेट करता है और उसका सेवेंटी फाइव एग्रीगेट बनता है फॉर एग्जांपल, ठीक है। अब मुझे नहीं पता आप लोगों का कितना बनता है, मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ कि एक स्टूडेंट है जिसका सेवेंटी फाइव परसेंट एग्रीगेट बनता है। अब वो क्या करेगा, फाइनल merit list ओपन करेगा, ठीक है। फाइनल merit list ओपन करने के बाद वो चेक करेगा कि ये सेवेंटी फाइव एग्रीगेट वाले जो स्टूडेंट्स हैं वहाँ पे लिस्ट में मैंशन होता है, उनका देखेगा कि उनका मेरिट नंबर कितना है, तो वो उसके अकॉर्डिंगली फिर क्या करेगा, उनका मेरिट नंबर नोट कर लेगा और फिर वो जो इंटरव्यू शेड्यूल वाली जो लिस्ट है वहाँ पे देख कर कि उन मेरिट नंबर्स ने किस दिन जाना है इंटरव्यू के लिए। तो आपने भी फिर उसी सेम डे पे चले जाना है kmu में और उनको बताना है कि आप लोगों को FSC के मार्क्स इंटर नहीं होते, कोई भी वजह आप लोग बता सकते हो जो जिसकी वजह से आप लोग अपने FSC के मार्क्स इंटर नहीं कर सके, ठीक है। और वो इंशाल्लाह आप लोगों को मौका लाजमी देंगे। अब आप लोगों ने क्या करना है कि वो स्टूडेंट्स जिन जिनको ये चीज़ पता चल गई है, आप लोगों का अब काम ये बनता है कि आप लोग ये उन बाकी तमाम स्टूडेंट्स के साथ शेयर करो जिनको ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है। क्योंकि देखो अभी इस वक्त आप लोग इस स्टेज पर किसी स्टूडेंट की हेल्प करोगे तो आगे जाकर अनएक्सपेक्टेड वे में आपकी भी कोई ना कोई हेल्प होगी, ठीक है। देखो आप लोग मेडिकल के स्टूडेंट्स बनने जा रहे हो, ठीक है, वो आप लोगों का काम बनता है ह्यूमैनिटी को सर्व करना, तो ये भी ह्यूमैनिटी को सर्व करना ही में आता है, ठीक है। क्योंकि अगर इस इस वक्त किसी स्टूडेंट से जो है वो ये चांस मिस हो गया, बेशक उसका 80 एग्रीगेट हो, 85 हो, फिर उसको मौका नहीं दिया जाएगा। लिहाजा आप लोग जिन स्टूडेंट्स को जानते हो कि उनको ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है, आप लोग ये चीज़ उनके साथ लाजमी शेयर करो, ठीक है। इससे आपको नुकसान नहीं होगा, इंशाल्लाह आगे जाकर कोई ना कोई फ़ायदा ही मिलेगा। लिहाजा आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को जो है वो मैक्सिमम टू मैक्सिमम लोगों के साथ शेयर करो, सो that उनको पता चल जाए कि उनको अभी क्या करना है। मोस्टली स्टूडेंट्स को मैं अभी इस वक्त रिप्लाई नहीं कर सकता क्योंकि मेरा अपना जो है वो मिड टर्म एग्जाम स्टार्ट है जो कि फ्राइडे को ख़त्म होगा। इस फ्राइडे को स्टार्ट हुआ, नेक्स्ट फ्राइडे को ख़त्म होगा। इस दौरान मैं कोशिश करता हूँ कि लाइक जो मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टूडेंट्स के मैसेज मुझे नज़र आते हैं, जो आंखों के सामने से गुजरते हैं, उनका मैं रिप्लाई दे देता हूँ। लेकिन बहुत कम लाइक एक दो मैसेजेस होते हैं, इससे ज़्यादा को मैं रिप्लाई नहीं दे रहा क्योंकि मेरा अपना एग्ज़ाम चल रहा है, सो that is why, ठीक है। सो आप लोग भी इस चीज़ को समझने की कोशिश करें और आपसे कोई भी बंदा अगर हेल्प मांगते हैं, आपसे कोई क्वेश्चन करता है, आपको अगर सही उस चीज़ का पता है तो आप लोग उसको बताओ, अदरवाइज़ गलत इन्फॉर्मेशन किसी के साथ भी शेयर ना करो, ठीक है। लिहाजा जो है वो इस चीज़ पर आप लोग जो है वो वर्कआउट करो। वो स्टूडेंट्स जिनको इस चीज़ का नहीं पता, आप लोग उनके साथ ये वीडियो शेयर करो या उनको बता सकते हो, ठीक है। कोई फर्दर क्वेश्चन है तो आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ भी सकते हो और अगर कोई रिकमेंडेशन सजेशन है तो आप लोग बता भी सकते हो, ठीक है। Thank you.